आज का वीडियो थोड़ा डिफरेंट और यूनिक होने वाला है। ये उन यूजर्स के लिए स्पेशली होगा जो कि अपने फ़ोन को बैक साइड पे स्किन अप्लाई करके रखते हैं ताकि वो भाई स्क्रैच प्रोटेक्टेड रहे और फ़ोन का जो लुक है बिल्कुल ही नया रहे। लेकिन जब हम किसी भी बैक स्किन को एक लंबे टाइम तक यूज करते हैं, एक साल दो साल या जब तक फ़ोन है जब तक, और उसके बाद उसे अगर हम रिमूव करते हैं तो क्या ये हमारे बैक फ़ोन पे कुछ गलत इफ़ेक्ट डालता है या फिर बिल्कुल ही सेफ़ रहता है, इसे यूज करना आपके लिए सही रहेगा या फिर गलत रहेगा? क्योंकि ये सारे डाउट बहुत सारे लोगों के मन में आते हैं कि हम इसे अप्लाई तो कर लिए लेकिन जब नेक्स्ट टाइम इसे निकालेंगे तो ये क्या पता हमारे फ़ोन का पेंट बाहर निकाल दे या फिर बहुत सारे ग्लू लग जाए या कोई अदर इफेक्ट डाले तो भाई यूज करना बेकार हो जाएगा। यानी हमने सेफ्टी के लिए यूज़ किया और जो सेफ्टी वाला प्रोडक्ट है वही नुकसान दे दिया। तो ऐसे डाउट की वजह से बहुत सारे लोग इसे यूज़ नहीं कर पाते। तो आज यही चीज़ें मैं यहाँ पे क्लियर करने वाला हूँ। ये मेरे पास कुछ फ़ोन हैं जिनमें मैं करीब एक साल से ऊपर हो गए हैं बैक स्क्रीन अप्लाई किए हुए, और कुछ यहाँ पे हाल फिलहाल में मैंने अप्लाई किया था जिसका वीडियो मैंने दिया था। लेकिन आज मैं आपको रिमूव करके दिखाऊंगा कि बैक स्क्रीन से जब हम इसे निकालते हैं तो किस टाइप से ये साइड इफेक्ट डालता है हमारे बैक साइड पे या फिर नहीं डालता। तो वीडियो अगर आपको पसंद आता है तो लाइक करिएगा और इसी टाइप का थोड़ा डिफरेंट कंटेंट चाहिए तो यार चैनल को Subscribe करके दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें, ठीक है। यहाँ पे सभी एक कंपनी के नहीं है, कुछ गैजेट सेल्स के हैं और कुछ यहाँ पे हमारा वर्कशॉप का है। तो चलिए दोनों को चेक कर लेते हैं। एक सबसे पुराना जो मैंने अप्लाई कर रखा है उसे रिमूव करके देखते हैं और जो मैंने हाल फिलहाल अप्लाई किया था उसे रिमूव करके देखते हैं, ठीक है। और भाई चलो आगे बढ़ते हैं। ये है मेरे पास Mi 11x जो कि लंबे टाइम से मेरे पास है और लंबे टाइम से मैं ये स्किन है जो यूज कर रहा हूँ। आप मेरा वीडियो चेकआउट करोगे ना Mi 11x वाले प्लेलिस्ट में तो आपको दिखाई देगा मैक्सिमम हर एक वीडियो में ये स्किन आपको नज़र आया होगा। तो आज हम इसे बाहर निकालने वाले हैं और देखते हैं कि ये किस तरीके से इफेक्ट डालता है हमारे बैक साइड पे या फिर नहीं डालता, ठीक है। तो रिमूव करने का प्रोसेस सिंपल सा है, कहीं से भी आप इसे इस तरीके से होल्ड करो, पिन करो, बाहर उखाड़ते जाओ, जैसे कि आप कोई भी टेप है जो किसी जगह से निकालते हो। तो रिमूव करने का प्रोसेस सिंपल है, लेकिन हाँ देखते हैं कि रिमूव करने के बाद क्या कुछ हमें देखने को मिलता है हमारे फ़ोन के ऊपर। काफ़ी लंबा टाइम हो जाने के बाद बहुत अच्छे तरीके से ये जो फिक्स हो हुआ है, निकालने में काफ़ी ज़्यादा जोर लगाना पड़ रहा है, कहीं ये जोर लगाना नुकसानदेह ना हो जाए। चलिए वो तो पता चल ही जाएगा।
तो भाई यहाँ पे फुल्ली जो क्लीन हो चुका है, रिमूव हो चुका है, और कहीं पे भी मुझे कोई ग्लू वगैरह जो देखने को नहीं मिल रहा है, यानी अच्छे से यहाँ पे रिमूव हुआ है। जहाँ पे इसका ज्वाइंटर था वहाँ पे एक हल्का सा निशान है, लेकिन वो ग्लू का हल्का फुल्का है। तो ये देख सकते हो हाथ से ही जो रिमूव हो गया। अब निशान भी यहाँ पे है जो ख़त्म हो चुका है। और यहाँ पे कहीं पे भी पूरे बॉडी पे कोई भी ग्लू मुझे देखने को नहीं मिल रहा है और कहीं पे भी कोई पेंट वगैरह जो नहीं निकला है, क्योंकि इसका जो फ्रेम है ना वो भाई मेटल का नहीं है। और जो प्लास्टिक फ्रेम होते हैं ना उनमें पेंट निकलने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं मेटल के कंपैरिजन में। और पीछे तो ग्लास है। तो यहाँ पे कोई भी साइड इफेक्ट मुझे अभी देखने को नहीं मिला, जो कि करीब करीब वन ईयर से अप्लाई था, जो कि आपने देखा कि कितना मेहनत करना पड़ा मुझे इसे रिमूव करने के लिए। और फ़ोन का जो लुक है वो बिल्कुल ही चकाचक है, ऐसा लग रहा है कि आउट ऑफ बॉक्स अभी जस्ट बाहर ही ये आया है। तो ये चीज़ हो गया जो कि बिल्कुल ही सही है। अब दूसरे जो हम यहाँ पे बाहर निकालते हैं तो ये तो काफ़ी पुराना स्किन था, लेकिन सेफली निकल गया। अब बात करते हैं यहाँ पे जो कि मेरा Samsung S22 ultra है, जिसे मैंने कुछ टाइम पहले अप्लाई किया था और आपको वीडियो भी दिया था, जो कि लेटेस्ट है, बट ये वर्कशॉप का है। तो चलिए इसे भी निकाल के देखते हैं कि इस पर भी कोई इफेक्ट आता है या फिर सेम उसी तरीके से अच्छे से रिमूव हो जाता है। तो भाई यहाँ पे तो वन टाइम ही ये रिमूव हो गया, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा टाइम नहीं हुआ था, लेकिन उससे काफ़ी ज़्यादा टाइम हो गया था तो वहाँ पे ज़्यादा दिक्कत आई, बट यहाँ पे ज़्यादा दिक्कत नहीं आया, जो कि आप यहाँ पे है जो देख पा रहे हो। अब यहाँ पे आप देख लो कि भाई इस पर भी है जो कहीं पे भी कोई ग्लू वगैरह देखने को नहीं मिला है, और यहाँ पे इसका है जो हमारा मेटल फ्रेम देखने को मिलता है, और कोई भी पेंट वगैरह जो यहाँ पे बाहर नहीं आया है। यानी अगर आप कोई भी बैक स्क्रीन यूज करते हो आप अपने फ़ोन को प्रोटेक्ट करने के लिए, ताकि जब भी आप उसके ऊपर बैक और अप्लाई करो तो डस्ट जाके उस पर निशान वगैरह ना डाले, तो भाई वो एक बिल्कुल ही सही डिसीजन है। और जब भी आप अपने फ़ोन से उसे बाहर निकालोगे ना, आपका फ़ोन बिल्कुल ही नया रहेगा। और ऐसे में आप एक्सचेंज करते हो अमेजन या फ्लिपकार्ट या कहीं और पर भी, तो भाई आपका भाई फुल वैल्यू मिल जाएगा। या नेक्स्ट टाइम सेल भी करोगे ना OLX या कहीं और पर भी, तो भाई यहाँ पे फ़ोन आपका बिल्कुल चकाचक रहेगा, तो एक अच्छा सा भाई प्राइस आपको मिलेगा। और वैसे भी अगर सेल नहीं भी करते हो तो आपका जो फ़ोन का लुक रहेगा ना वो भाई बिल्कुल ही नया जैसा फील होगा। ऐसा नहीं लगेगा कि भाई फ़ोन काफ़ी आउटडेटेड हो गया है, काफ़ी पुराना हो गया है, ऐसी फीलिंग है जो नहीं आएगी। इसलिए मैं मैक्सिमम टाइम आपको रिकमेंडेड करता हूँ, जब भी आप नया फ़ोन लो तो उसके ऊपर टेम्पर ग्लास अप्लाई करते ही करते हो, लेकिन बैक स्क्रीन जरूर अप्लाई करो, चाहे लोकल हो या फिर अच्छा क्वालिटी का हो, कोई भी करो। और उसके बाद आप बैक कवर यूज किया करो, क्योंकि जब आप बैक कवर अप्लाई करते हो ना तो उसके अंदर कभी कभी डस्ट चले जाते हैं, और वो डस्ट इतने बेकार डेंट इस पर डालते हैं ना कि आप कितना भी क्लीन करो क्लीन नहीं होता। तो उसी जगह पे ये जो हमारे स्किन्स वगैरह आते हैं, ये स्क्रैच डेंट वगैरह से प्रोटेक्ट करते हैं। हाँ, लेकिन भाई ड्रॉप होगा तो फ़ोन तो टूटेगा ही टूटेगा, उसके लिए आपको बैक कवर रखना ही पड़ेगा। लेकिन आपके हाथ से फ़ोन गिरता है बहुत कम है, आप बहुत सेफली रखते हो, गिरने का चांस ही नहीं रहता है। तो सिर्फ आप बैक स्क्रीन ही लगा के यूज कर सकते हो, जिससे आपके फ़ोन को एक नया सा लुक भी है जो देखने को मिल जाता है। जैसे कि आप यहाँ पे फॉर एग्जांपल देख लो, यहाँ पे मैंने हाल फिलहाल में अप्लाई किया था, कितना मस्त सा लुक लग रहा है। और मैंने यहाँ पे कोई बैक कवर नहीं लगा रखा है, सिर्फ स्क्रीन लगा रखा है। लेकिन हाँ, वहीं पे ये बात आती है कि आपके फ़ोन गिरते रहते हैं, तो यहाँ पे बैक कवर लगाना ज़रूरी हो जाता है, ताकि गिरे तो भाई बचा रहे, लेकिन नहीं गिरता। तो ऐसे यूज करो, एक नया सा अमेजिंग सा लुक देखने को मिल जाएगा आपको अपने फ़ोन के लिए। तो यही था मेरा इस वीडियो का मकसद, ताकि मैं आपको इन्फॉर्मेशन दे सकूं। वीडियो पसंद आया तो ये लाइक कर देना, और आप चाहते हो कि भाई जो स्किन में यहाँ पे अप्लाई कर रखा हूँ वो बाई करना, तो लिंक मैं ऐसे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, या फिर आप मेरे प्लेलिस्ट को चेकआउट कर सकते हो जहाँ पे हर एक स्किन से रिलेटेड मैंने वीडियो बनाया है और दिया है, जहाँ पे आपको डिस्क्रिप्शन में Buy Link वगैरह जो मिलेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।